स्वागत है दोस्तों आपका kirtiman future classes में। दोस्तों इस वीडियो में vajra gunankhand Vidhi से समीकरण को कैसे हल करते हैं उसका शॉर्ट ट्रिक सीखेंगे, तो एकदम ध्यान से समझिएगा और सीखिएगा। क्वेश्चन है दोस्तों x plus दो वाई बराबर सात, इसे समीकरण नंबर एक मान लेंगे। चार यक्स माइनस तीन वाई बराबर छः, इसे समीकरण नंबर दूसरा मान लेंगे। दोनों समीकरणों को सॉल्व करके यक्स और वाई का मान हमें ज्ञात करना है। तो दोस्तों एकदम ध्यान से समझिएगा, ठीक है। सबसे पहले आप लिखेंगे यक्स बटे, ठीक है, बराबर वाई बटे बराबर माइनस एक बटे। आप सभी क्वेश्चनों में इसी प्रकार लिखेंगे अगर आप vajra gunankhand Vidhi से समीकरण को हल कर रहे हैं तो। देखिए दोस्तों यक्स बटे बराबर वाई बटे बराबर माइनस एक बटे, ठीक है दोस्तों। आप यक्स के लिए मान को निकालेंगे तो उसके लिए दोस्तों आप यक्स वाले टर्म को भूल जाइए, यानी यक्स और चार यक्स को समझने के लिए इसे भूल जाइए, ठीक है दोस्तों। अब आप क्या करेंगे, क्या क्या बच गया, तो दो वाई बराबर सात बच गया, माइनस तीन वाई बराबर छः बच गया। देखिए दोस्तों इस छः का गुणा वाई के गुणांक यानी दो में करेंगे, त्रियक गुणा करेंगे तो छः का गुणा वाई के गुणांक यानी दो में करेंगे, ठीक है। तो छः गुणे दो हो गया, माइनस का चिन्ह लगाएंगे, ठीक है दोस्तों, माइनस का चिन्ह लगाएंगे। अब देखिए y का गुणांक क्या है, माइनस तीन है, तो इस माइनस तीन का गुणा सात में करेंगे, इस प्रकार त्रियक गुणा करेंगे। तो माइनस तीन का गुणा दोस्तों किस में करेंगे, सात में करेंगे। यहाँ दोस्तों माइनस का चिन्ह लगा लेंगे सभी क्वेश्चनों में, ठीक है, माइनस उसके बाद जो आएगा उसको कोष्टक में लिखेंगे। तो y के लिए आप मान निकाल रहे हैं तो दो वाई और तीन वाई को भूल जाइए समझने के लिए। तो दोस्तों अब क्या बच जाएगा, यक्स और चार, यक्स सात और छः बच जाएगा। तो दोस्तों छः का गुणा, ठीक है, इस छः का गुणा यक्स के गुणांक यानी एक में करेंगे। यक्स का गुणांक कुछ नहीं है तो एक है, एक में करेंगे। तो छः का गुणा यक्स के गुणांक एक में करेंगे तो छः गुणे एक हो गया, माइनस का चिन्ह लगाएंगे, यक्स का गुणांक चार है तो चार का गुणा सात में करेंगे, त्रियक गुणा, ठीक है, चार गुणे सात हो गया। देखिए माइनस एक के लिए सॉल्व कर रहे हैं तो संख्या को आप छोड़ देंगे, यानी सात और छः को छोड़ देंगे, क्या बच जाएगा दोस्तों, इतना बचा हुआ है। तो दोस्तों आप y का गुणांक क्या है, माइनस तीन है, तो इस माइनस तीन का गुणा x के गुणांक यानी एक में कर देंगे तो माइनस तीन गुणे एक, यहाँ माइनस का चिन्ह लगाएंगे। यक्स का गुणांक क्या है, चार है, तो इस चार का गुणा y के गुणांक यानी दो में कर देंगे तो चार गुणे दो हो गया, ठीक है दोस्तों। अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो यक्स बटे देखिए दोस्तों छः दूनी बारह हो जाएगा, ठीक है, माइनस और माइनस मिलकर प्लस हो जाएगा, तीन सत इक्कीस हो गया बराबर दोस्तों यहाँ से y बटे माइनस है, ठीक है, छः इकन्नम छः हो गया, ठीक है, छः इकन्नम छः हो गया, माइनस चार सते अट्ठाईस हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, बराबर यहाँ से माइनस एक बटे माइनस तीन में एक का गुणा करेंगे तो माइनस तीन आ जाएगा, माइनस चार दूनी आठ हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। देखिए इसको आगे सॉल्व करेंगे तो यक्स बटे बारह में इक्कीस को जोड़ेंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, तैंतीस आ जाएगा बराबर। देखिए छः में से अट्ठाईस को घटाएंगे तो माइनस का बाईस आएगा और माइनस का गुणा कर देंगे तो प्लस का बाईस हो जाएगा, यानी y बटे बाईस हो गया बराबर, ठीक है। यहाँ से माइनस एक बटे माइनस तीन में से माइनस आठ को घटाएंगे तो माइनस का ग्यारह आ जाएगा, तो माइनस से माइनस कट गया। देखिए दोस्तों अब आप ध्यान से थोड़ा और समझिए। देखिए यक्स बटे तैंतीस को आप एक बार बराबर कर देंगे एक बटे ग्यारह के, ठीक है, एक बटे ग्यारह के बराबर कर देंगे और दोस्तों y बटे बाईस को बराबर कर देंगे एक बटे ग्यारह के, ठीक है दोस्तों। यक्स बटे तैंतीस को बराबर कर देंगे एक बटे ग्यारह के और एक लाइन खींच देंगे, y बटे बाईस को बराबर कर देंगे एक बटे ग्यारह के, इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ से x बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ भाग में है, यहाँ जाएगा गुणे में हो जाएगा, यानी तैंतीस का गुणा एक में करेंगे तो तैंतीस हो जाएगा बटे ग्यारह हो गया, ग्यारह से भाग करेंगे ग्यारह तिया तैंतीस, ठीक है। और इसी प्रकार दोस्तों y बटे बाईस है तो बाईस का गुणा एक में हो जाएगा, इस प्रकार गुणा करेंगे तो बाईस बटे ग्यारह हो जाएगा, बाईस में ग्यारह से भाग करेंगे तो ग्यारह का नम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस। यहाँ से दोस्तों यक्स का मान क्या निकल कर आया, तो यक्स का मान तीन निकल कर आया, ठीक है। और y का मान क्या निकल कर आया, तो y का मान दो निकल कर आया, ठीक है। Y का मान क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको यह ट्रिक समझ में ज़रूर आया होगा। अगर समझ में आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करिएगा। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।